हाय Friends, जोहार। तो मैं अपने सभी वीडियो में जोहार इसलिए बोलता हूँ क्योंकि मैं झारखंड से हूँ और जब हम लोग अभिवादन करते हैं वहाँ पे तो जोहार बोलते हैं। आप जब रांची स्टेशन भी उतरेंगे तो वहाँ देखिएगा बड़े बड़े अक्षरों में लिखा हुआ है जोहार, ठीक है। तो दोस्तों, आज मैं एक बहुत अच्छा बात बोलने वाला हूँ कि आज जो इंडिया का एक बहुत अच्छा यूट्यूबर है जो कि झारखंड से बिलोंग करता है, धनबाद से, उनका नाम है manoj dey. और मैं ये प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, मैं अपने दिल की बात बता रहा हूँ। मैंने वीडियो में देखा कि वो एक बहुत बड़ा meetup रखे हुए धनबाद में। तो दोस्तों, मैं सभी जो यूट्यूबर हैं, छोटे यूट्यूबर खास करके, उनसे कहना चाहता हूँ कि आप meetup में ज़रूर जाएं। meetup में जाने से बहुत फ़ायदा होता है। जो झारखंड के हैं उन्हें तो जाना चाहिए, झारखंड और आसपास के स्टेट के। जो दूर दराज के हैं उनको भी जाना चाहिए। बहुत लोग जा रहे हैं, मैं देखा भी वीडियो में। अब कुछ तो ऐसे यूट्यूबर हैं जो कि दो तीन दिन पहले पहुंच गए हैं, उनका बहुत ज़्यादा सब्सक्राइबर नहीं है और उनको निश्चय फ़ायदा होगा क्योंकि वो इसमें सफलता चाहते हैं। उसका कारण क्या है ना दोस्तों, मैं अभी तो मैं जॉब करता हूँ और मैं भी एक छोटा मोटा यूट्यूबर हूँ, तो लेकिन मैं इस चीज़ को समझ सकता हूँ। मैं पहले भी इन सब प्लेटफॉर्म से जुड़ा हुआ था। तो उसमें क्या होता है कि meetup में जब आप जाते हैं ना तो आप मोटिवेट हो जाते हैं, ठीक है। आप पूरा फायर्ड अप होता है अंदर से आपके। तो आप जब वहाँ जाते हैं तो आपको वहाँ विज़न दिखता है। स्टेज पे जब वो लोग वहाँ पे परफॉर्म कर रहे होते हैं तो आपको विज़न दिखता है। आपको भी अंदर से फील होता है कि मुझे भी वो success चाहिए, वो लाइफ स्टाइल चाहिए, ठीक है। तो आप ऐसे आप घर में बैठे तो दिखेगा नहीं आपको। तो मैं बहुत सारे किताबों में भी पढ़ा हूँ कि यदि आप success होना चाहते हैं तो सक्सेसफुल लोगों के साथ रहें। ये एक बहुत बड़ा महामंत्र है। तो देखिए, वहाँ पे जितने भी लोग जाएंगे सक्सेसफुल लोग रहेंगे, ठीक है। आप उनको देखेंगे, उनकी बातों को सुनेंगे, तो निश्चय है कि आपका वहाँ से कुछ वीडियो भी बनाएंगे और आपका सब्सक्राइबर भी बढ़ेगा, आपका व्यूज़ भी मिलेगा। ऐसा होता है, बिल्कुल होगा, तो जाना चाहिए। और एक और एक मंत्र है कि एक तो यह है कि success होना चाहते हैं तो सक्सेसफुल लोगों के साथ रहें, ठीक है। और देखिए, इंसान जो होता है ना, वो सोच से गरीब होता है, सोच से अमीर होता है। बहुत लोगों को अंदर में एक घमंड होता है, एक ईगो होता है कि हम क्यों जाएं उनके। अरे उनके लिए नहीं जाना है, आपको अपने लिए जाना है, ठीक है। वो तीन सौ रुपया का टिकट आपका ज़िंदगी बदल सकता है, ठीक है। तो ये घमंड अपने अंदर में नहीं रखना, ये ईगो नहीं रखना है, आप सफल नहीं हो सकते उससे। आपका आपका यूट्यूब चैनल है, आपका काम है, लेकिन आपको वहाँ से motivation मिलेगा। आपको वहाँ जाना चाहिए, बिल्कुल जाना चाहिए आपको वहाँ।
और गरीब सोच वाले लोगों के साथ रहोगे तो गरीब ही बन जाओगे। इसलिए आपको अमीर सोच वाले लोग, सारे लोग वहाँ मिलेंगे, वहाँ गरीब सोच वाले लोग नहीं मिलेंगे, क्योंकि वहाँ जो भी पहुँचेगा वो हर इंसान चाह रहा है कि हम आगे बढ़े, हम आगे बढ़े। तो उस एसोसिएशन में आपको जाना पड़ेगा, क्योंकि आप जिस क्षेत्र में सफलता चाहते हैं वहाँ के सम्मेलन में शामिल होना बहुत ज़रूरी है। आपको शायद पता है या नहीं है, लेकिन देखिए जितना भी तरह का कार्य होता है, चाहे मैं जिस जॉब में हूँ, ठीक है, हमारे यहाँ भी मीटिंग होता है, हमारे यहाँ भी सम्मेलन होता है, चाहे वो सरकारी हो चाहे गैर सरकारी हो, वहाँ से जो है आपको सीखने को मिलता है, आपने क्या किया नहीं किया, ये सारा चीज़ वहाँ पे जो है आपको सीखने के लिए मिलता है। आपके कार्यों का मूल्यांकन होता है वहाँ पे। आप जब जाएंगे वहाँ देखेंगे, आपको लगेगा हाँ हमको भी ऐसा करना चाहिए, जाना चाहिए। और एक कहानी याद आ जाता है मुझे सुकरात की। एक बार की बात है कि सुकरात का एक शिष्य आके सुकरात को बोलता है, गुरुदेव मुझे सफलता का रहस्य जानना है। तो सुकरात कहता है ठीक है, तुम कल नदी के किनारे आ जाओ। तो दूसरे दिन उसका शिष्य नदी के किनारे जाता है। सुकरात क्या करता है, उसका हाथ पकड़ के नदी के अंदर जाने लगता है। जब इतना पानी हो जाता है तो सुकरात क्या करता है, अपना वो जो शिष्य है उसका गर्दन पकड़ के पानी के अंदर डाल देता है और उसको तब तक नहीं छोड़ता है जब तक वो नीला पड़ने लगता है। जब वो नीला पड़ने लगता है तब उसको सुकरात बाहर करता है, बोलता है, तो उसका शिष्य बोलता है कि गुरुदेव ये क्या किया आप, आप तो मेरी जान ले लेते, मैं तो आपसे सफलता का रहस्य जानने आया था। तो इस पे सुकरात कहते हैं कि जब तुम पानी के अंदर थे तो सबसे ज़्यादा तुम्हें किस चीज़ की ज़रूरत महसूस हुई? तो वो बोलता है निश्चय हवा की, ऑक्सीजन की। बोला यही है सफलता का रहस्य। जब तुम सफलता को उतना ही चाहोगे जितना कि तुम सांस लेना चाह रहे थे, जितना ज़रूरत तुमको महसूस हो रहा था पानी के अंदर में, तो वो नीड होना चाहिए, वो बर्निंग डिजायर होना चाहिए। तो आप वहाँ जब जाएंगे ना तो आप फायर्ड अप हो जाएंगे। दोस्तों मैं तो मजबूर हूँ क्योंकि मैं लगभग दो ढाई हज़ार किलोमीटर दूर हूँ, और नहीं तो मैं ज़रूर जाता, और कुछ आवश्यक कार्य भी है, लेकिन निश्चय मैं अगले बार से जहाँ भी meetup होगा मैं वहाँ जाऊँगा ज़रूर। तो आपको जाना चाहिए अगर आप सफलता सफलता पाना चाहते हैं तो निश्चय जाइए आप। जोहार।